क्या दोस्तों आप भी अपने Instagram को हाइड करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता कि बिना किसी ऐप की मदद से अपने Instagram को हाइड कैसे करते हैं? तो दोस्तों आज के इस व्हिडिओ में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन की सेटिंग में से अपने Instagram को कैसे हाइड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं।
लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके।
दोस्तों Instagram को हाइड करने से पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा Instagram यहाँ पर दिख रहा है, अभी ये हमने हाइड नहीं किया है। तो दोस्तों इस Instagram को अभी हम आपके सामने हाइड करके दिखा देंगे, ठीक है। अभी दोस्तों Instagram को हाइड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें हमारे फोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने हमारे फोन की सेटिंग ओपन कर दी है। फोन की सेटिंग ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी का, ठीक है। तो आपको सिंपल से इधर प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो अभी आपको क्या करना है, इधर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी एंड ऐप इनकरप्शन का, ठीक है। तो आपको सिंपल से इधर प्राइवेसी एंड ऐप इनकरप्शन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्राइवेसी एंड ऐप इनकरप्शन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा और ऊपर लिखा होगा सेट your password, ठीक है। तो आपको इधर क्या करना पड़ेगा, अपना पासवर्ड सेट करना पड़ेगा। अभी इधर हमें और एक ऑप्शन मिलता है पासवर्ड ऑप्शन का, तो सिंपल से आप इधर पासवर्ड ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे। पासवर्ड ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपको इधर दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला वाला होगा फोर डिजिट पासवर्ड और सेकंड वाला होगा पैटर्न, ठीक है। अगर आप पैटर्न लॉक लगाना चाहते हैं तो इधर पैटर्न के ऊपर क्लिक कर देंगे। अगर आप फोर डिजिट का पासवर्ड रखना चाहते हैं तो फोर डिजिट पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे। अभी हम फोर डिजिट पासवर्ड को रखना चाहते हैं तो इधर फोर डिजिट के ऊपर क्लिक कर देंगे। फोर डिजिट के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपको इधर अपना पासवर्ड सेट करना है। अभी मैं यहाँ पर सेट कर दूंगा टू फाइव एट जीरो, ठीक है। अभी दोस्तों फिर से आपको टू फाइव एट जीरो डालना पड़ेगा वेरीफाई के लिए, ठीक है। तो हम फिर से वही वाला पासवर्ड डाल देंगे टू फाइव एट जीरो। अभी हमने टू फाइव एट जीरो पासवर्ड डाल दिया है। तो दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जब आप अपना पासवर्ड डालेंगे तो आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा सबसे नीचे हाइड ऐप का, ठीक है। तो आपको सिंपल से इधर हाइड ऐप के ऊपर क्लिक कर देना है। हाइड ऐप के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे वो सारे के सारे यहाँ पर आ जाएंगे। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करके आपको सिंपल से Instagram को खोज लेना है, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमें हमारा Instagram मिल चुका है। Instagram मिलने के बाद दोस्तों उसके आगे का जो बटन है आपको उसके ऊपर सिंपल से प्रेस कर देना है। जैसे कि हमने Instagram के आगे के बटन के ऊपर प्रेस कर दिया। आगे के बटन के ऊपर प्रेस करने के बाद हमें ये बोल रहा है हाइड Instagram, तो आपको नीचे कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अभी आपका Instagram हाइड हो चुका है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, पूरी तरह से बैक चले जाएंगे। बैक आएंगे, बैक आएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप अभी इधर हमारा Instagram नहीं शो कर रहा है, यानी कि अभी हमारा Instagram हाइड हो चुका है। अभी दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Instagram को कैसे यूज कर सकते हैं हाइड करने के बाद, ठीक है।
अभी आपको क्या करना है, फिर से सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों फिर से आपको प्राइवेसी में जाना है, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हम प्राइवेसी में आ चुके हैं। प्राइवेसी के ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों फिर से आपको यहाँ पर प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और ऊपर लिखा होगा एंटर your privacy password. अभी दोस्तों पिछली बार हमने जो पासवर्ड रखा था जब भी हम हाइड कर रहे थे आपको, वही पासवर्ड आपको इधर डालना है। जैसे हमने पासवर्ड रखा था 2580, ठीक है, अभी हमने वो डाल दिया है। 2580 डालने के बाद आपके सामने फिर इस तरह का इंटरफेस आएगा और सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा व्यू हिडन एप्स का, ठीक है। तो आपको सिंपल से व्यू हिडन एप्स के ऊपर क्लिक कर देना है। व्यू हिडन ऐप के ऊपर जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पर अपना इंस्टाग्राम दिखेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने इंस्टाग्राम को हाइड कर सकते हैं।